Good morning, good morning and welcome to your 5 am Cash Flow Mastery. And my dear friend, the topic for today is mindset of profitable and cash rich business. क्या बात करेंगे आज? आज हम बात करने वाले हैं उस mindset की जो कि क्रिएट करता है, जो कि पैदा करता है, जो कि जन्म देता है। किसको? Profitable बिजनेस को, Cash Rich Business को। क्या कहना चाहता हूं मैं? मैं कहना यह चाहता हूं कि उस mindset में कोई भी फायदा नहीं है। किस mindset के अंदर? उस mindset के अंदर जहां पर आप कहते हो कि चलो एक काम करते हैं, बिजनेस करते हैं, जगमोहन बिजनेस। और बिजनेस करने के लिए क्या चाहिए होता है? पैसा। तो क्या करेंगे? एक प्रोजेक्ट रिपोर्ट बनाते हैं। उस प्रोजेक्ट रिपोर्ट में लैंड भी हमारे पास भी नहीं है, मशीनरी भी हमारे पास नहीं है, कुछ नहीं है हमारे पास, सिर्फ एक क्या है, एक आइडिया है, एक आइडिया है। बस उस आइडिया को लेके हमने कहा चलो पूरी रिसर्च करो, लैंड खरीद लेंगे वो इंडस्ट्रियल एरिया में। उसके बाद लैंड के 10% के बराबर तो मेरे पास पैसे हैं, बाकी 90% तो लोन ले लेंगे। आजकल इक्विपमेंट भी फाइनेंस के ऊपर आ जाते हैं, बिल्डिंग भी बना लेंगे। अच्छा, उसके बाद हमने सोचा कि जब मेरी state of the art facility बन जाएगी ना, बन जाएगी state of the art facility, तो उसके बाद तो फिर देखना सेल ही सेल, सेल ही सेल, सेल ही सेल, सेल ही सेल, फिर तो मैं बहुत लखपति बन जाऊंगा। लोन कितना चाहिए? इतने करोड़ का। ईएमआई कितनी बनेगी? इतने की। इतनी तो डिमांड मार्केट के अंदर आई है, इतना तो बिक ही जाएगा, इतना तो cash flow आ ही जाएगा। अरे नहीं, ये mindset कोई Cash Rich Business का mindset नहीं है। तो फिर क्या कहना चाहते हो जगमोहन तुम आज 5 am cash flow mastery के अंदर? आज 2 मार्च को मैं आपको ये कहना चाहता हूं कि देखिए, अगर आप सक्सेस स्टोरी देखो ना, तो जिन बिजनेसेस ने झंडे गाड़ दिए हैं <laughs> जिन बिजनेसेस ने एक इम्पैक्ट क्रिएट कर दिया है मार्केट के अंदर, वो कौन है? उसका जो बिजनेस एंटरप्रेन्योर है ना, उसका जो लीडर है या उसकी कोर टीम ऑफ डायरेक्टर है, चाहे वो को फाउंडर हैं, तो उनका विजन बड़ा क्लियर है। वो क्या कर रहे हैं? वो देख रहे हैं कि ऑलरेडी या तो वो कहीं पर जॉब करते थे और वहां पर उन्होंने पूरी की पूरी मार्केट को समझा, उसके बाद उस प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई किया और उस प्रॉब्लम को सोल्व करना शुरू किया। जब प्रॉब्लम को सोल्व करना शुरू किया तो वहां पर पहले चाहे वो जॉब करते हुए सोल्व कर रहे थे और उसके बाद उन्होंने ट्रेडिंग मॉडल के अंदर, सर्विस मॉडल के अंदर करना शुरू किया। जैसे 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 रेवेन्यू बिल्ड होता चला गया तो पीछे बैकवर्ड इंटीग्रेशन और फॉरवर्ड इंटीग्रेशन करके अपना इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ाते गए। पहले दिन से ही वो Profitable है, पहले दिन से ही वो Cash Rich हैं।
किस Mindset पे जा रहे हैं हम, किस Mindset पे जा रहे हैं। मेरे एक दोस्त हैं, क्लाइंट हैं, ये बात है उन दिनों की जब कालका जी के अंदर मैं आर्टिकलशिप करने के बाद कुछ समय काम कर रहा था, वो देशबंधु गुप्ता कॉलेज, हम्म, नेहरू प्लेस के पास वॉक करते करते जाते थे, देशबंधु गुप्ता कॉलेज के पास कालका जी, वहां से नेहरू प्लेस और वहां के राजमा चावल। I remember when I I I become CA in the very very beginning. तो वहां पर मेरे क्लाइंट मेरे पास आए, स्कूटर पे आए और हम दोनों स्कूटर पे बैठ के सीधा नेहरू प्लेस गए। वहां पे हमने स्टैम्प पेपर खरीदा, पार्टनरशिप डीड बनाई, पार्टनरशिप को हमने नोटराइज कराया, उसके बाद पैन नंबर अप्लाई किया, फिर उस समय सेल टैक्स नंबर हुआ करता था, सेल टैक्स नंबर लिया और कोटेड कोटेड फैब्रिक रैक्सीन की ट्रेडिंग करनी शुरू की। ट्रेडिंग के अंदर जब हाथ बैठ गया, मतलब उन्होंने ट्रेडिंग करनी शुरू की, मेरा काम तो कंप्लायंस करने का था। तो पहले ट्रेडिंग की, ट्रेडिंग करते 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 फिर सेटअप बैठा, तो फिर बहादुरगढ़ के अंदर एक सेटअप बनाया, फिर और बढ़ा तो दो सेटअप बना लिए, फिर आमने सामने बना लिए, फिर करते करते एक बड़े इंडस्ट्रियल एरिया के अंदर शिफ्ट हो गए। फिर पता लगा कि बहुत सारी फाइनेंसिंग की, बहुत सारी almost free of the cost चीज़ें अवेलेबल होती हैं। जैसे उन्होंने छः महीने पे फॉरेन क्रेडिट लिया जो तीन साल तक कर सकते थे, जर्मनी से पूरा का पूरा प्लांट इंपोर्ट करके लगा दिया, नेक्स्ट लेवल का कोटेड कॉटन टेक्सटाइल बनाना शुरू कर दिया। तो क्या था सामने फ्रंट पे क्या है कि पहले दिन से ही स्कूटर का पेट्रोल भी निकलना चाहिए, गाड़ी भी निकलनी चाहिए, जब घर आ गया तो उसका भी काम होना चाहिए, एम्प्लॉय की सैलरी टाइम पर जानी चाहिए, और बिजनेस की ग्रोथ ना ऐसे करते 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 फिर वो नेक्स्ट लेवल के ऊपर चले जाते हैं। अब तो कहने ही क्या, अब तो एकदम नेक्स्ट लेवल पे पहुंचे हुए हैं। कहने का मतलब क्या हुआ, मैं क्या कहना चाहता हूं, मैं सीधा सीधा ये कहना चाहता हूं, ये सारी की सारी कहानी है ना वो Mindset की है, Profitable और Cash Rich Business की। जैसे ये जो आदत पड़ चुकी है ना, जैसे ही पैसे कम हुए चल लोन ले लो, ये लोन की ना हैबिट है, ये गंदी हैबिट है। जैसे किसी को किसी को अब क्या बताऊं, अब ड्रिंक में कुछ भी ले लो आप, किसी को चाय के ड्रिंक की आदत है तो किसी को कौन सी आदत है। What I want to say is वो जो हैबिट है ना, चल ठीक है इसको तो मैनेज कर ही लेंगे, अच्छा एक काम करते हैं, बैंक वाले मुझे जानते हैं, वहां से एडॉक सीसी बढ़ा लेंगे, ये मुझे लोग जानते हैं, चलो यहाँ से टर्म लोन तो मिल ही जाएगा। अच्छा एक काम करते हैं, पैसा मैं थोड़ा सा और इंट्रोड्यूस कर देता हूँ, कुछ पैसा ग्रेचुटी का पड़ा हुआ है उसको निकाल के मैं डाल देता हूँ बिजनेस के अंदर। ऐसा लगता है कि जैसे पैसे डालते जाओ डालते जाओ डालते जाओ, और पैसे बिजनेस के अंदर डालना कोई जादू की छड़ी है, ऐसा नहीं है। मात्र पैसे बिजनेस से डालने से आपका बिजनेस Profitable हो जाएगा क्या? बिल्कुल भी नहीं होगा। पॉइंट समझ गए आप? पॉइंट समझ गए आप? कह रहे हो थोड़ा थोड़ा तो समझ गए लेकिन क्लैरिटी के साथ नहीं समझे, तो क्लैरिटी से समझ लो, तो क्लैरिटी से समझ लो। पॉइंट नंबर वन, सबसे पहले क्या बनेगा? बिजनेस मॉडल। बिजनेस मॉडल, धंधा है क्या, बिजनेस मॉडल के अंदर वो किस प्रॉब्लम को सोल्व कर रहा है, बन गया। रॉक बॉटम खर्चे करके, ना के बराबर खर्चे करके, पैसे तो लगाने ही नहीं है, अपने पैसे तो लगाने ही नहीं है, other people's money other people's effort, बिना पैसे लगाए ये बिजनेस जो प्रॉब्लम सोल्व कर रहा है, सोल्व होती है क्या? सप्लायर का क्रेडिट है, आप बड़ी बड़ी डील्स करती हो, डील्स जैसे उन्होंने रैक्सीन वालों ने क्या किया, अच्छी अच्छी डील्स पकड़ी, क्योंकि उनको धंधे की समझ थी, उनको पता था कौन सा कपड़ा कितना बड़ी कितना बड़ा, कौन सा जूतों में लगेगा, कौन सा दीवार के पर्दों में लगेगा और कौन सा कपड़ा <laughs> किस काम आएगा, उनको मालूम था। तो उस धंधे की पकड़ की वजह से उन्होंने अपने खर्चे रखे rock bottom, rock bottom, rock bottom. और जब ऐसा हो गया कि बिजनेस के हालात ही ऐसे हैं कि वो कह रहे हैं कि इतना अबंडेंस ऑफ मनी और ऑर्डर आ रहे हैं कि अगर एक्सपेंड कर ही लो तो फिर एक्सपेंशन की जाती है। यानी कि <clears throat> एक गोदाम भर गया है, दूसरा गोदाम डुलने के लिए आ रहा है, तो दूसरा गोदाम हम किराए पर ले रहे हैं। एक मार्केटिंग की टीम जो है उसकी बस हो चुकी है, अब दूसरी मार्केटिंग टीम को हायर कर लिया है, चाहे सैलरी बढ़ा के एक बंदे को डेढ़ गुना सैलरी दे के दो गुना काम करवा लो, लेकिन let the momentum grow the business, let the momentum grow the business. ऐसा नहीं होता, ऐसा नहीं होता कि भाई मेरे, ऐसा नहीं होता, नहीं होता, नहीं होता कि हमने state of the art plant लगा लिया और लोग तैयार बैठे हैं आपसे माल लेने के लिए। जैसे ही state of the art plant लगा लेंगे, सेटअप बना लेंगे, फैसिलिटी बना लेंगे, लोग हमें बना देंगे जॉब वर्कर और मार्जिन मिलेगा इत्तू सा, जीपी शीट खत्म। और अपने खर्चे को पूरा करने के लिए, कैपेसिटी को मैनेज करने के लिए थर्टी फोर्टी परसेंट कैपेसिटी पे अगर इंफ्रास्ट्रक्चर चल रहा है तो कैसे बात बनेगी? आप कह रहे हो कि जगमोहन सिर्फ मैन्युफैक्चरिंग की बात करोगे क्या? अरे नहीं, सर्विस में भी तो ऐसा होता है। कितने एम्प्लॉय हायर कर लिया आर्किटेक्ट साहब आपने? देखो <clears throat> एम्प्लॉय की सैलरी फोर्टी परसेंट से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, थर्टी परसेंट भी ऐसे बहुत होता है। उतने रेवेन्यू के हिसाब से आपको इंक्रीज करना है, अदरवाइज क्यों स्टाफ हायर कर रहे हो? आप कह रहे हो जगमोहन आज तो पूरे मूड में हो, आज तो तुमने पूरा Mindset खोल के बता दिया। किसका? Profitable और Cash Rich Business का। देखिए आज के लिए ही इतना ही। आज ना बड़ा ही खास दिन है। क्यों? क्योंकि अभी हम सब जा रहे हैं, हम सभी जा रहे हैं cash flow summit में दो मार्च 2024, Pullman, all the team GSI super excited. आज देखना क्या कमाल होने वाला है। तो आ जाओ, आ जाओ सारे के सारे। सुबह आठ बजे और मैं भी ऑलमोस्ट रेडी हूँ, 5 एम करके निकल रहा हूँ। Super excited to meet each one of you in cash flow summit 2024 today. और ये 5 am cash flow mastery का सिलसिला चलता रहे, चलता रहे, चलता रहे। और आप जो है अगर अभी भी cash flow कम्युनिटी में नहीं आए हो तो ये मोबाइल नंबर है, उसके ऊपर आप मैसेज भेजो और मैं आपको ऐड कर दूंगा उस वाली कम्युनिटी के अंदर। तो चलिए, thank you so much for today, क्योंकि आज ना दिन ही ऐसा खास है कि मन कर रहा है कि बस फटाफट पहुंचो Pullman Aerocity. Thank you so much, thank you so much for participating today and maintaining the consistency of 5 AM cash flow mastery. So I am truly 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 thankful to Anurag Agarwal ji, Ashok ji, doctor Sanjay Narwal ji, Kanika ji, Kuljeet Mahajan ji, Manav Kapoor ji, Mahendra Singh Jaggi ji, Piyush Jain ji, क्या बात है पीयूष जी, हम्म, रौनक अग्रवाल जी। पीयूष जी आज ना आईपीओ के ऊपर बड़ी अमेजिंग चर्चा होने वाली है, मिस नहीं करनी आज की आईपीओ की चर्चा। Raunak Agarwal ji, Salil ji, Shivali ji, Surendra Namdev ji and everybody who is live present with me. चलिए, thank you, thank you, thank you, have a great and amazing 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 time. तो मिलते हैं। कुलजीव जी तो सबसे पहले पहुंच गए हैं। कुलजीव जी हम भी आ रहे हैं, हम भी आ रहे हैं। चलिए, okay, thank you very much, have a great and amazing time, bye.